हाय फ्रेंड्स, सुंदर लगने के लिए, खूबसूरत दिखने के लिए या Life में खुशियों को अट्रैक्ट करने के लिए भी कौन सी ऐसी चीज़ है जो आज से हम करना शुरू कर देंगे? ओके, एक महीना रह गया है 2023, मतलब नया साल आने के लिए। अब ये नया साल हमारी ज़िंदगी में सारी खुशियाँ लेके आए, विशेस भी पूरी करे, सब कुछ अच्छा अच्छा रहे, उसके लिए हम क्या करेंगे? सबसे पहली बात, एक प्रॉमिस कर लो अपने आप के साथ कि आज से पॉजिटिव बोलोगे और दूसरों की खुशी में खुश होगे। कैसे होगे? कंप्लेन करना बंद करोगे, बिना वजह दूसरों को क्रिटिसाइज़ करना बंद करोगे। तीसरा, और मैं बोलूँ अगर सबसे पहले नंबर पे इसको लेके आते हैं, आप दूसरों को कॉम्प्लीमेंट देना शुरू करेंगे। ओके, तारीफ़ करना शुरू करेंगे। कॉम्प्लीमेंट एक ऐसी चीज़ है कि जितना आप तारीफ़ करोगे, जितना आप दूसरों को अच्छा बोलोगे, उनकी किसी एक गुण के लिए, किसी क्वालिटी के लिए उनको प्रेस करोगे, तो होता क्या है, वैसी ही वाइब्रेशंस आप रिलीज़ करेंगे। एंड uh, जैसा हम यूनिवर्स में भेजते हैं वही रिटर्न होके हमारे पास आता है। बहुत सिंपल है। ओके, सो क्योंकि हम चाहते हैं कि नया साल हमारे लिए ब्लेस्ड हो, खूबसूरत हो, हम भी खूबसूरत हो, हमारे साथ हमारी ज़िंदगी की शैली भी खूबसूरत हो, हमारी विशेज़ भी बहुत खूबसूरती से मैनिफेस्ट हो जाए, हमारे साथ जितने लोग हैं वो भी बहुत अच्छे दिल वाले रहें, साफ दिल वाले रहें, सब कुछ बहुत ईजी रहे Life में। अब क्या करना है आपको, सबसे पहले मॉर्निंग जब भी उठें, अपने आप को मिरर में देखें, तब भी बस बार बार यही बोलिए कि मैं बहुत खूबसूरत हूँ। अपने आप को तो पॉजिटिविटी देनी ही है। इसके अलावा आपके घर में जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं, जिनके भी साथ आप रहते हैं, ठीक है, आपके आप हस्बैंड वाइफ हैं तो, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड्स हैं तो, या फिर आपके जो भी जितने भी लोग हैं, ठीक है, आसपास, या फिर वर्क प्लेस पे कोई लोग हैं, जो भी हैं, उनमें से मैक्सिमम लोगों को, ठीक है, आ, कम से कम एक इंसान तो रोज़ाना ऐसा होना चाहिए जिसको आप कुछ ना कुछ तारीफ़ करें, कुछ ना कुछ कॉम्प्लीमेंट दें। ओके, अभी कॉम्प्लीमेंट कैसा हो सकता है? जो लोग ब्यूटी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, और ब्यूटी हम सब मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है, ब्यूटीफुल रहने के बावजूद भी हम चाहते हैं कि और भी ज़्यादा शाइन करते रहें हमें हमेशा। तो ये जो शाइन है ना, ये सिर्फ ये नहीं है कि हम खुद के लिए, जब तक हमें बाहर हम सबको अच्छा नहीं देखेंगे तो अपने आप को भी अच्छा नहीं देख पाएंगे, चाहे हम कितने भी सुंदर क्यों ना लग रहे हो। ओके, सो अब क्या है, आप किसी को भी मिलें, हर इंसान खूबसूरत है। पहले तो मन में ये धारणा रखिए, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि आप कहीं बाहर जा रहे हैं और कोई इंसान आपको मान लीजिए डार्क टोन का मिला या किसी के फीचर्स थोड़े डिफरेंट हैं वो मिला, तो आपने मन में तुरंत सोच लिया कि ओहो ये कितना बेकार लग रहा है देखने में। ये इंटेंशन जैसे ही आपने क्रिएट की, आपने उस इंसान को भेजी नहीं, लेकिन आपने खुद के लिए ही वो थॉट, वो कर्मा क्रिएट कर लिया। ओके, सो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। सो बाहर जब निकलें, हर इंसान को उसी खूबसूरती की नज़र से देखिए। वो कहते हैं ना कि खूबसूरती हमारी निगाहों में है, देखने के नज़रिए में है, वरना बात कुछ भी नहीं।
सीरियसली ये बिल्कुल सही है। आप जितने प्यार से, जितने खूबसूरत निगाहों से हर एक को देखोगे, वैसी ही सुंदरता, खूबसूरती आपको हर जगह नज़र आएगी। अगर हम जैसे कि नॉर्मली क्या होता है, आप जब मॉर्निंग में उठ के न्यूज़ चैनल ऑन करते हैं तो क्या होता है, हर जगह इधर लूट मार, इधर ये, उधर वो, कुछ सब कुछ गलत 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 गलत। तो न्यूज़ चैनल देख करके आपको हमेशा ऐसा लगेगा कि पता नहीं इस दुनिया में तो ना हर जगह सिर्फ बुराई है, सिर्फ गलत काम हो रहे हैं, कुछ अच्छा हो ही नहीं रहा। क्योंकि बहुत कम उसमें कुछ दान पुण्य, कुछ इवेंट्स, कुछ पूजा पाठ या जहाँ कीर्तन हो रहे हैं, भजन चल रहे हैं, वो सब चीज़ें तो आती ही नहीं हैं। वो सब चीज़ें डिवोशनल चैनल्स पे आती हैं जिनको बहुत कम लोग देखते हैं। ओके, मतलब फिर भी अभी तो बहुत सारे लोग जागरूक हो चुके हैं जो देख रहे हैं इन सब चीज़ों को। तो इसलिए मतलब सिंपल सा कहने की बात यह है कि जैसा देखोगे वैसा ही आपका अनुभव बनेगा, वैसे ही थॉट्स बनेंगे। सारे दिन उसी वाइब्रेशन में रहोगे। अगर मॉर्निंग से स्टार्ट कर दिया ना कि ओहो ये चीज़ ख़राब है, अब यहाँ पे ये अच्छा नहीं है, ये ख़राब है, हर चीज़ में आप कमियाँ निकाल रहे हो, तो वही कमियों वाली चीज़ आ जाएगी और फिर 2023 में भी सिर्फ कमियाँ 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 ही रह जाएंगी। इसलिए एक महीना है सबकॉन्शियस की रीप्रोग्रामिंग के लिए, खुद को सेट करने के लिए, अपनी लाइफ को ब्यूटीफुल बनाने के लिए। नाउ आज से एक प्रण कर लो, जैसे कि मैंने बोला, सबको कॉम्प्लीमेंट दो, हर चीज़ में अच्छा ही ढूंढो, कहीं कुछ नेगेटिव है, कोई ऐसा कुछ है, इग्नोर करो। ओके, एक वर्ड को हमेशा अपने जहन में ले आओ, इग्नोर करना है, एक महीने मुझे चीज़ों को इग्नोर करना है। ओके, पॉजिटिव रहो, मंत्रों को करो, वाइब्रेशंस को रेज करो। 2023 की स्टार्टिंग आपके लिए ऐसी होनी चाहिए कि फिर आ, हर चीज़ आपकी विशेज़ हों, आपकी खुशियाँ हों, सब कुछ अट्रैक्ट कर पाओ। और खुद की खूबसूरती के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दूसरों को कॉम्प्लीमेंट दे के, दे, दे करके देखना शुरू करो आप, और मिरर में खुद को कॉम्प्लीमेंट करना शुरू करो। सिर्फ ये कॉम्प्लीमेंट वर्ड पकड़ के रखना, एक कॉम्प्लीमेंट दूसरा इग्नोरेंस, ठीक है। इग्नोर मतलब जाने दो, कोई मतलब नहीं। अगर कोई हमें नेगेटिव बोल रहा है, बहुत ज़्यादा परेशान भी कर रहा है, तो इग्नोर करो, जहाँ तक हो सके इग्नोर करो। अपने आप को हर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, सो दूसरों से इन्फेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है, नेगेटिव वे में बोल रही हूँ। इसके अलावा मिरर में खड़े होकर अपने आप को रेज करो, जो हम कहते हैं ना वाइब्रेशंस रेज करो। कैसे? आप अपने आप को पॉजिटिव अफर्मेशन दो ना, अपने आप को कॉम्प्लीमेंट करो। सो कॉम्प्लीमेंट वर्ड और इग्नोरेंस, दो चीज़ पकड़ के रखना। जो लोग कमियां निकालते हैं ना, वो लाइफ में कहीं स्टैंड नहीं हो पाएंगे। खुश हो जाते हैं एक मिनट के लिए, उनको लगता है हम बहुत सुपीरियर हैं, हम में इतनी क्वालिटी है कि हम दूसरों में कमियां ढूंढ सकते हैं, लेकिन बाद में वो सिर्फ कमियों में ही रह जाते हैं, उनकी ज़िंदगी में खुद में सिर्फ कमियां रह जाती हैं। इसलिए कमियां मत देखिए, कमियों को इग्नोर कीजिए, कॉम्प्लीमेंट देना शुरू कीजिए। ओके, सो ये छोटा सा टिप है ब्यूटी के लिए, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो मिले आपके घर में पेरेंट्स हैं, आपके आ, मेड्स आती हैं, यस, वो भी डिज़र्व करती हैं, उनको भी आप कॉम्प्लीमेंट दे सकते हैं। उनके फीचर्स अच्छे हो सकते हैं, उनके बाल अच्छे हो सकते हैं, कुछ भी तो अच्छा होगा ना, उस चीज़ के लिए उनको कॉम्प्लीमेंट। उनके फिजिकल अपीयरेंस के लिए, अगर आप अपनी ब्यूटी मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो फिजिकल अपीयरेंस को लेके कॉम्प्लीमेंट दें। ओके, अगर आप अपनी Life में Success मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो Success से रिलेटेड कॉम्प्लीमेंट दें। अगर आप शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो जिनकी शादियां अभी हो गई हैं उनको कॉम्प्लीमेंट दें, या जो शादीशुदा लोग हैं उनको कॉम्प्लीमेंट दें कि आप कितने हैप्पी मैरिड कपल हैं, आप बहुत अच्छे लगते हैं एक दूसरे के साथ। ओके, बिल्कुल मेड फॉर ईच अदर वाली जोड़ी है। जब आप ऐसी कॉम्प्लीमेंट देंगे तो वैसा ही आपके साथ होगा। I hope मैंने बहुत क्लियरली यहाँ पे आप लोगों को स्पेसिफाई कर दिया कि करना क्या है। सिर्फ कॉम्प्लीमेंट, दूसरा इग्नोरेंस, दो चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है और आज से ही शुरू करना है। सो ढूंढो किस किस को कॉम्प्लीमेंट दे सकते हो, कॉम्प्लीमेंट दो। ओके, और बस पॉजिटिविटी के साथ सबकॉन्शियस को रिप्रोग्राम कर लो एक महीने में, सो दैट 2023 के बिगनिंग में जो भी स्क्रिप्टिंग करो अपनी विशेष के लिए, जो लिखो अपनी Life के लिए, जो लिखो वो एक एक शब्द के साथ साथ मैनिफेस्ट होता चला जाए। ओके, बिल्कुल एज इट इज़ मैनिफेस्ट हो जैसा आप चाहते हो, ठीक है। सो एंड पॉजिटिविटी में बहुत स्ट्रेंथ है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। So that's all guys, and yes, thank you so much, God bless you all.